Hello friends, welcome to my channel Swati's Rasoi. आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ लाल मिर्च लहसुन की तीखी चटनी। यह चटनी राजस्थान में बहुत ही प्रसिद्ध है। इसे आप खुब्बा रोटी, बाजरे की रोटी, दाल बाटी चूरमा या फिर सादी रोटी के साथ खा सकते हैं। यह चटनी बहुत ही स्वादिष्ट होती है। इसे देखने के लिए पूरी वीडियो को देखिए। आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड और रिलेटिव में से शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।
सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन को प्रेस कीजिए, उसके बाद बेल आइकॉन को दबा दीजिए, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएंगे।
पंद्रह सूखी लाल मिर्च, पचास ग्राम लहसुन की कली, एक छोटा चम्मच नमक, आधा नींबू का रस और कुछ बूंद सरसों का तेल। लाल मिर्च में गर्म पानी डालकर इसे 15 मिनट सोख होने के लिए छोड़ देंगे। एक तवा गरम करेंगे, उस पर लहसुन की कली डालकर इसे रोस्ट करेंगे। गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे। इसे लगातार चलाते हुए रोस्ट करना है, जिससे लहसुन चारों तरफ से बराबर रोस्ट हो। लहसुन रोस्ट हो गया है, अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद इसे छील लेंगे। लहसुन छील लिया है, यह देखिए। लाल मिर्च जिसे हमने गर्म पानी में सोक किया था, देखिए यह ऐसा हो गया है। अब एक जार लेंगे, उसमें रोस्टेड छिला हुआ लहसुन डालेंगे। लाल मिर्च में से पानी निकाल लेंगे और सोक किया हुआ लाल मिर्च डालेंगे। नींबू का रस, नींबू में से मैंने पहले ही बीज निकाल लिया था। नमक और थोड़ा सा सरसों का तेल। अब हम इसे पीस लेंगे। चटनी पीस लिया है। इसे पीसने में मैंने दो चम्मच पानी इस्तेमाल किया है। अब इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। चटनी निकाल लिया है। अब इसे पुदीना के पत्ते से सजा देंगे।
लाल मिर्च लहसुन की तीखी चटनी तैयार है। इसे मैंने बहुत ही अलग स्टाइल में बनाया है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको मेरी यह वीडियो कैसी लगी, अपना एक्सपीरियंस नीचे कमेंट सेक्शन में लिख भेजिए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ जाए।
अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देखते हैं तो मेरे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कीजिए। Thank you.